हेलो फ्रेंड्स, मैं Sanjay Gop स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में फ्रेंड हम एक RTI_REPLY देखेंगे जो rrb ajmer बोर्ड द्वारा आया हुआ है। तो फ्रेंड, इस RTI_REPLY जो है ये, ये RTI_REPLY ALP और TECHNICIAN जो एग्जाम हुआ था 2018 उसके रिगार्डिंग है। और ये RTI_REPLY जो है एक वेटिंग कैंडिडेट्स ने लगाया है जो rrb ajmer में जो है वेटिंग में स्टैंड बाय पोजीशन पे है, ठीक है, स्टैंड बाय में है। तो फ्रेंड, चूँकि काफ़ी दिनों से जो है कैंडिडेट का क्वेरी आ रहा था कि अजमेर बोर्ड से एक भी जो है अभी तक कोई अपडेट सामने निकल कर नहीं आ रहा, चाहे वो RTI_REPLY हो या रिप्लेसमेंट पैनल का कोई आने का डिमांड हो या किसी तरह का कोई भी जानकारी जो है उनको नहीं मिल पा रहा था। तो काफ़ी कमेंट जो आ रहे थे मेरे वीडियो पे अदर बोर्ड का जब मैं RTI दिखा रहा था तो मुझे एक RTI_REPLY जो है प्राप्त हुआ अजमेर बोर्ड से, तो मैंने वो सोचा कि उसको शेयर कर देता हूँ, ठीक है। तो इसमें फ्रेंड देखेंगे कि क्या वहाँ पे कितने सीट का वैकेंट है, ऐसा कुछ इसमें बताया गया है। चलिए इसको देखते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड, ये जो RTI था इसको लगाया गया है 15 अप्रैल 2021 को इसको जो है लगाया गया था और ये जो है rrb ajmer में लगाया गया, ठीक है। और इसका जो है डेट ऑफ एक्शन मतलब जो रिप्लाई देने का डेट है वो 10 मई 2021 है, ठीक है। और इनको जो है 10 मई 2021 को ये रिप्लाई प्राप्त हुआ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि पहला क्वेश्चन इन्होंने क्या पूछा है। तो फ्रेंड, पहला क्वेश्चन इन्होंने क्वेश्चन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है क्योंकि क्वेश्चन का जो क्वालिटी था, क्वालिटी था इमेज का वो अच्छा नहीं था, तो पीडीएफ में वो दिखता नहीं, इसलिए मैंने उसको शामिल नहीं किया। लेकिन आपको जो है काम की बातें इसमें समझ में आ जाएगी, ठीक है। इसका रिप्लाई आप देखिएगा ध्यान से तो आपको जो है क्वेश्चन भी आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है। पहला फ्रेंड था इनका जो शायद किसी स्कोर देखने का इन्होंने पूछा था कब तक वैलिडेशन है, तो इनको रिप्लाई वही आया कि आपका जो स्कोर देखने का फॉर्म 5 अप्रैल 2019 का यहाँ पर था, मॉडिफिकेशन लिंक का बारे में इनका पूछ क्वेश्चन था, ठीक है, ये पता नहीं। सेकंड वाला चलिए देखते हैं क्या है। तो सेकंड फ्रेंड इन्होंने अपना जो है रैंक पूछा था, तो जिसके रिप्लाई में rrb ajmer ने इनको दिया है rank of stand by candidate not maintain, मतलब स्टैंड बाय कैंडिडेट का जो रैंक होता है, मतलब आप कितने नंबर पे वेटिंग है, ये जो है हम मेंटेन नहीं करते, ये rrb ajmer का कहना है, जो कि गलत है। क्यों? क्योंकि अदर बोर्ड का आप देखिएगा RTI_REPLY, जैसे मेरे चैनल पे आप जाइएगा प्लेलिस्ट में, उसमें आप सर्च कीजिएगा RTI reply from RRB boards, तो उसमें फ्रेंड आपको आ, मतलब जितने RRB हैं लगभग सभी का जो है RTI_REPLY मिल ही जाएगा, एक दो करके, किसी का डबल डबल है, ट्रिपल भी है, तो उसमें आपको RTI_REPLY उसमें मिल जाएगा। तो आप उसमें देखेंगे कि जो है बहुत से RRB ने जो है रिप्लाई में दिया है कि आपका जो इतना स्टैंड बाय पोजीशन इतना है, मार्क्स आपका इतना है, सारा शो करता है, ठीक है। कुछ कुछ ऐसे बोर्ड हैं जो, जो शो नहीं करते, जैसे rrb Chandigarh शो नहीं करता है, आपका रांची भी शो नहीं करता है, अब अजमेर भी देखिए शो नहीं कर रहा है, ठीक है, शो नहीं करता है। तो लेकिन कुछ कुछ बोर्ड जो है वो शो कर देता है, ठीक है। अच्छा, तीसरा देखिए क्या है, तीसरा रिप्लाई है, उन्होंने क्वेश्चन था कि कितना सीट जो है CEN 01 2018 वाले पोस्ट में वैकेंट है। तो फ्रेंड इसका रिप्लाई देखिए बहुत अच्छा यहाँ पे दिया गया है कि 250 seat vacant in CEN 01 2018, other information not available in this office. इसके साथ उन्होंने कुछ और क्वेरी पूछा था, क्वेश्चन पूछा था, जिसका इन्फॉर्मेशन जो है बोला गया है कि इस ऑफिस में अवेलेबल नहीं है। लेकिन फ्रेंड हमारे लिए काम का बात यह है कि वहाँ पे 250 सीट जो है वो वैकेंट है, ठीक है, CEN 01 2018 वाले में। अब बात आता है कि इसमें ALP का कितना वैकेंट है और TECHNICIAN का कितना वैकेंट है। तो फ्रेंड ये जानकारी इसमें नहीं दिया गया और मुझे इसका बारे में भी जानकारी नहीं है कि सेपरेटली ALP का कितना सीट वैकेंट वहाँ पे है दो, दो सौ पचास।
में और TECHNICIAN का कितना है। लेकिन अगर इसका कोई RTI_REPLY मैं लगाने का कोशिश करूँगा और आप भी आप लगा सकते हैं सेपरेटली जानने के लिए कि 250 सीट में कितना ALP का और कितना TECHNICIAN का वैकेंट है, ठीक है। तो उसको मैं, अ, कोई रिप्लाई आ जाएगा उसका तो मैं उसको अपडेट दे दूंगा, ठीक है। लेकिन अभी फ़िलहाल 250 सीट वैकेंट है, ठीक है। अच्छा, 4 एंड 5 का क्वेश्चन था, the information sought by you in the nature of query clarification and does not come under the ambit of RTI Act 2005। Friend इसमें कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, शायद ये पूछा गया था कि रिप्लेसमेंट पैनल कब आएगा, ठीक है, रिप्लेसमेंट पैनल का डिमांड कब आएगा या रिप्लेसमेंट पैनल कब जारी किया जाएगा। तो उसमें ये कहा है कि आप जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं वो जो है क्वेरी का नेचर में नहीं है, ठीक है, और ये हमारा जो है RTI Act 2005 के अंतर्गत में नहीं आता, इसलिए हम लोग इसका जवाब नहीं देंगे, ठीक है, नहीं दे सकते। तो फ्रेंड यहाँ पे तो ये तो हो गया कि 250 सीट चली वहाँ पे वैकेंट है, तो इसमें जो है, अ, 250 सीट वैकेंट है, तो फिर वहाँ से अभी तक कोई भी जो है अपडेट क्यों नहीं आया? ना आपका रिप्लेसमेंट पैनल वहाँ से आ रहा है, ना रिप्लेसमेंट पैनल का कोई डिमांड आ रहा है, ना इंडेंटिंग स्पेशल इंडेंट पैनल का आ रहा है, ना कोई जानकारी। जब 250 सीट है वहाँ पे अवेलेबल तो वो क्या कीजिएगा, उसको नेक्स्ट वैकेंसी में ऐड करेगा क्या रेलवे? तो ये रेलवे का बहुत गलत नीति है। जब आपका पास सीट अवेलेबल है तो आपको जो है, और कैंडिडेट आपके पास वेटिंग में बचे हुए हैं तो आपको लेना चाहिए, ठीक है। और सीट तो फ्रेंड आप कोई घर से देगा नहीं रेलवे, या कोई भी सीपीओ जो भी जीएम जो भी अप्रूव करेगा या रेलवे बोर्ड जो भी, तो घर से तो देगा नहीं। 250 सीट सेम वैकेंसी के लिए बचा हुआ है और कहा जाता है कि सेम वैकेंसी के लिए, अ, टर्नअप अगर नॉन टर्नअप कैंडिडेट रहेगा तो सेम वैकेंसी में उसको वेटिंग कैंडिडेट को उसको हक रहता है, उसको उसमें दिया जाता है। जब वेटिंग कैंडिडेट हमारा मेडिकली फिट है, अ, सारा उसका डॉक्यूमेंट क्लियर है, तो फिर और आपके पास सीट अवेलेबल है, मेन बात यह है कि आपके पास सीट अवेलेबल है, रेलवे के पास सीट अवेलेबल है। rrb ajmer में, अजमेर में RTI Act देखिए, RTI_REPLY में 250 सीट है, चाहे ये ALP हो चाहे TECHNICIAN, 250 तो है ना भाई, मिला जुला के अगर 50 करें तो 125, 125 होता है, तो 125 ALP मान के चलिए, 125 TECHNICIAN मान के चलिए, या TECHNICIAN ज़्यादा भी हो सकता है, ALP भी ज़्यादा हो सकता है। तो कुल मिलाकर ये बात रहा कि 250 सीट आपके पास वैकेंट होते हुए भी आप जो है रिप्लेसमेंट पैनल जारी नहीं कर रहे हैं, वेटिंग को नहीं ले रहे हैं, तो उनका मेडिकल 50% एक्स्ट्रा मेडिकल कराने का क्या जरूरत था, एक्स्ट्रा कैंडिडेट 50% का, जब आप उसको ले नहीं सकते हैं। और ऐसा बात नहीं है कि आपके पास सीट अवेलेबल नहीं है सर, आपके पास जो है रेलवे के पास अजमेर में 250 सीट आपके पास वैकेंट है, लेकिन आपने अभी तक जो है एक भी रिप्लेसमेंट पैनल आपने जारी नहीं किया, ठीक है। कम से कम जो अवेलेबल सीट है, जो वैकेंट सीट है, उस पर आप नॉन टर्नअप पे तो जारी कर सकते हैं, स्पेशल इंडेंट पे आप नहीं जारी करे चलेगा। अभी जो सिचुएशन चल रहा है जिस हिसाब से मानते हैं कि उसमें जो है ट्रेनें नहीं चल रही है, ठीक है, अ, आपका जो है कर्मचारी एक्सेस है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप जब फील्ड में उतरिएगा फ्रेंड, आप देखिएगा कि एक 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 एम्प्लॉय को दो दो जगह का काम दिया गया है, दो दो आदमी का काम कर रहा है, क्योंकि बहुत से जो है रेलवे हमारे कर्मचारी भी, रेलवे के कर्मचारी भी इफेक्ट हुए हैं कोरोना से, तो जिस कारण से उनको डबल वर्कलोड हो रहा है। तो ऐसा नहीं है कि वर्क काम नहीं है या सीट वैकेंट नहीं है, आपके पास सीट वैकेंट है, आपके पास काम भी है और आपके पास कैंडिडेट आपका मेडिकली फिट बचा हुआ है, रिजर्व है, तो फिर आप क्यों नहीं ले रहे हैं? ये समझ में नहीं आता है मुझे फ्रेंड, पता नहीं क्या इन्होंने नेक्स्ट इलेक्शन में इन्होंने ऐड करने के लिए सोच रखा है कि क्या।
तो जो भी इसका अपडेट होगा लेना चाहिए, मैं तो यही कहूँगा, रिक्वेस्ट करता हूँ रेलवे बोर्ड से कि आप जो है इस पर ध्यान दीजिए। आपका सीट वैकेंट, हम लोग अपना सीट का डिमांड कर रहे हैं, कैंडिडेट अपना सीट का डिमांड कर रहा है, उसका जो हक है। तो फ्रेंड ये अपडेट था, तो आप लोग इसको जो देख लीजिएगा। और फ्रेंड इसमें जो है एक बात बताता हूँ, इसमें जो है सीपीओ का जो है डिटेल दिया गया। अगर आप लोग क्वेश्चन कुछ पूछना चाहें सीपीओ से तो आप पूछ सकते हैं। देखिए नरेंद्र कुमार, इनका फ़ोन नंबर दिया गया है, इनका जो है ईमेल आईडी भी यहाँ पे दिया गया, ठीक है, और फर्स्ट अपील भी दिया गया। और फ्रेंड फर्स्ट अपील जो है अथॉरिटी इसमें दिया जाता है कि अगर आप दिए गए इन्फॉर्मेशन से संतुष्ट नहीं है तो आप तीस दिनों के अंदर में इसको मेल कर सकते हैं या फर्स्ट अपील इनको कर सकते हैं, ठीक है। और फ्रेंड आपको अगर कुछ भी बाकी कैंडिडेट को भी अगर कुछ जानकारी चाहिए, सीपीआईओ का नंबर है, chief personnel officer information officer, इनका नंबर यहाँ पे दिया गया फ़ोन नंबर, तो आप इनको कॉल करके ऑफिस टाइम में कॉल करके कभी भी जानकारी ले सकते हैं। अगर ये रिसीव करते हैं और जानकारी कुछ ये देते हैं तो हमारे साथ शेयर कीजिएगा, ठीक है। और फ्रेंड आपने भी कोई आरटीआई अगर लगाया है उसका रिप्लाई प्राप्त होता है तो आप हमें ज़रूर भेजिए। डिस्क्रिप्शन में जो है हमारा ईमेल आईडी है और फ्रेंड हमारा जो है टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक है, जिसमें जुड़ के आप जो है वेटिंग कैंडिडेट्स के बारे में या रेलवे जॉब वैकेंसी के बारे में या जॉब वैकेंसी एसएससी के बारे में आप जो है उसमें जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, तो उससे भी आप जुड़ सकते हैं। आप फ्रेंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मैं इस तरह के वीडियो लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड चलिए मिलते हैं फ्रेंड अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।